नमस्कार, मैं हूं साहेब अली और आप देख रहे हैं LiveCities dot in. Rajad supremo Lalu Prasad Yadav से आज मुलाकात का दिन है। शनिवार को उनसे मुलाकात का दिन होता है। आज राजद के सीनियर लीडर और लालू प्रसाद यादव के काफी करीबी माने जाने वाले Raghuvansh Prasad Singh रांची के RIMS अस्पताल पहुंचे थे। लालू प्रसाद यादव से उन्होंने मुलाकात की। इसके बाद मीडिया से बातचीत में Raghuvansh Prasad Singh ने साफ-साफ कहा कि लालू प्रसाद की तबीयत ठीक नहीं है, उनका शुगर लेवल बढ़ा हुआ है, उनकी किडनी में भी बहुत ज़्यादा परेशानी है, लेकिन साजिश के तहत सरकार उनको बाहर जाने नहीं दे रही है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मुलाकात के बाद Raghuvansh Prasad Singh ने मीडिया से बातचीत में सीबीआई के स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना के खिलाफ जमकर आरोप लगाए। रघुवंश ने अस्थाना को मोदी का करीबी बताया और साथ ही साथ कहा कि जो लोग भी जनता की बात करते हैं उनके खिलाफ सीबीआई और ईडी की कार्रवाई शुरू करवा दी जाती है। रघुवंश प्रसाद यही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि वह स्वास्थ्य की जानकारी लेने के लिए आए थे और महागठबंधन को लेकर कोई बात नहीं होनी है, क्योंकि लालू ने जो तय कर दिया है वही होगा। गठबंधन है, यह तय कर लिया गया है कि मोदी सरकार को हटाना है और इसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। तो कहीं ना कहीं Raghuvansh Prasad Singh ने राकेश अस्थाना को टारगेट करते हुए लोकसभा चुनाव 2019 की चर्चा भी मीडिया से सामने कर दी। Raghuvansh Prasad Singh ने कहा कि 2019 में बीजेपी टारगेट है और बीजेपी को किसी भी हाल में हटाना ही होगा। Raghuvansh Prasad Singh का ये कोई पहला बयान नहीं है जो वो बीजेपी के खिलाफ बोल रहे थे। इससे पहले भी रघुवंश प्रसाद लगातार बीजेपी पर निशाना साधते रहे हैं, कहते रहे हैं कि बीजेपी जैसे सांप्रदायिक ताकतों को रहने का कोई हक नहीं है और वो देश को बर्बाद कर रही हैं। Raghuvansh Prasad Singh ने एक बार फिर से ये क्लियर कर दिया कि 2019 में बीजेपी को हटाना ही महागठबंधन का मेन मकसद है। ये कोई पहला मामला नहीं था जब लालू प्रसाद यादव से मुलाकात के लिए कोई पहुंचा हो। इससे पहले तेजस्वी यादव पहुंचे थे, उसके बाद tej pratap yadav पहुंचे, फिर उनकी बेटी और दामाद भी उनसे मिलने के लिए पहुंचे और जन्मदिन के बाद तेजस्वी यादव दोबारा से पिता लालू प्रसाद यादव से मुलाकात के लिए गए थे। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव की सेहत लगातार बिगड़ती जा रही है। रांची RIMS के डॉक्टर भी लालू की सेहत को लेकर के परेशान हैं। उनके डाइट्स यानी कि रोज के जो खाने हैं उनमें चेंजेस किए गए हैं। उनको नॉनवेज पूरी तरह से बंद करा दिया गया है क्योंकि उनकी किडनी में बहुत समस्या है, उनका शुगर लेवल हमेशा फ्लक्चुएट होता है, उनको हाई बीपी की भी परेशानी है जिसको लेकर के डॉक्टर लगातार चिंता जताते रहे हैं। डॉक्टरों का ही कहना था कि उनको बेहतर इलाज के लिए हायर सेंटर भेजा जाना चाहिए, लेकिन RIMS इस पे कोई फैसला नहीं कर पाया।
आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव चारा घोटाला से जुड़े एक मामले में सजा याफ्ता हैं। वो रांची के RIMS अस्पताल में अपना इलाज करा रहे हैं। फिलहाल Raghuvansh Prasad Singh उनसे मुलाकात के लिए पहुंचे थे रांची RIMS. उसके बाद उन्होंने मीडिया के सामने जम करके बीजेपी पर निशाना साधा और बताया कि लालू प्रसाद की सेहत काफी खराब है, लेकिन सरकार उन्हें साजिश के तहत बाहर नहीं जाने दे रही है। आप LiveCities के साथ बने रहिए। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को भी जरूर लाइक करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें।